नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मुकुल स्टडी में। आज हम पढ़ेंगे टू child policy. उत्तर प्रदेश में दो बच्चों की नीति आई थी, दो बच्चे पैदा करने की नीति, ठीक है, जिसे टू child policy के नाम से जाना गया है। क्या कहते हैं योगी आदित्यनाथ, इसके बारे में पढ़ेंगे। ओके, देखिए ज़रूरी यह है कि जनसंख्या दर कम करना। ओके, भारत में जनसंख्या दर कम करना, तो उत्तर प्रदेश इकलौता ऐसा राज्य है जो भारत में सबसे ज़्यादा जनसंख्या यहाँ पर ही निवास करती है। ठीक है दोस्तों, तो ये यूपी के भाइयों का बहुत बड़ा योगदान है इसमें। <laughs> ठीक है, ओके। हम्म, देखिए इसका उद्देश्य है भारत में जनसंख्या की स्थिति को कम करना। ओके, देखिए यूपी स्टेट लॉ कमीशन के चेयरमैन हैं ए एन मित्तल। कौन है? यूपी स्टेट लॉ कमीशन के चेयरमैन हैं ए एन मित्तल। ये क्वेश्चन पूछेगा। और देखिए 2011 जनगणना के हिसाब से ही उत्तर प्रदेश में 19 करोड़ से ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। ओके, और 2022 में लगभग अनुमान है तेईस दशमलव छिहत्तर करोड़ जनसंख्या हो जाएगी। ओके, देखिए उत्तर प्रदेश में 1000 व्यक्ति पर जीरो दशमलव तीन चार डॉक्टर हैं, मात्र जीरो दशमलव तीन चार डॉक्टर हैं एक हज़ार व्यक्तियों पे, जो बहुत दयनीय स्थिति है। इसी चीज़ को सुधारने के लिए यूपी गवर्नमेंट ने, यानी कि योगी आदित्यनाथ ने टू child policy लाने वाले हैं। ठीक है, देखिए इसमें है टोटल फर्टिलिटी रेट, प्रजनन दर, जो प्रेजेंट टाइम में दो दशमलव सात है। प्रजनन दर क्या होता है, टोटल फर्टिलिटी रेट क्या होता है? एक स्वस्थ महिला द्वारा पंद्रह वर्ष से उनचास वर्ष के बीच जीवित बच्चे पैदा करना, यानी कि एक स्वस्थ महिला द्वारा पंद्रह वर्ष से उनचास वर्ष के बीच जो जीवित बच्चे पैदा करते हैं उसे ही हम क्या कहते हैं, प्रजनन दर, टोटल फर्टिलिटी रेट, जो प्रेजेंट टाइम में दो दशमलव सात है। ठीक है, देखिए इस योजना में सरकार क्या कर रही है, क्या आपको फ़ायदा दे रही है या क्या आपको फ़ायदा नहीं देगी, इसके बारे में जानेंगे। ओके, देखिए दो से अधिक बच्चों वालों को सरकारी सुविधा के लाभ नहीं मिलेंगे, यानी कि दो से अधिक बच्चे अगर जिनके होंगे उनको सरकारी सुविधा के लाभ नहीं मिलेंगे। सब्सिडी में कटौती हो सकती है, यानी सब्सिडी में कटौती होगी। ऐसे लोगों को राज्य सरकार की नौकरियों में कम वरीयता मिलेगी, यानी कि उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट में सरकारी नौकरियों में कम वरीयता मिलेगी और नौकरियों में प्रमोशन से दूर रहेंगे और ऐसे लोगों को प्रमोशन नहीं दिया जाएगा। ठीक है, कम चांसेस रहेंगे।
आगे देखिए, उत्तर प्रदेश में ही एक बच्चा यानी कि वन child policy भी है। इस पे क्या लाभ दे रही है सरकार, इसको देखते हैं। देखिए, अगर एक बच्चा पैदा होने पर, मतलब एक बच्चा अगर आप पैदा करते हैं तो आपको अस्सी हज़ार रुपया दिए जाएंगे, और एक बच्ची अगर पैदा करते हैं तो आपको एक लाख रुपए दिए जाएंगे। यानी कि सरकार पैसे के माध्यम से लुभाना चाहती है यूपी के युवाओं को कि आप अगर एक बच्चा पैदा करते हैं तो आपको अस्सी हज़ार देगी और एक बच्ची पैदा करेंगे तो आपको एक लाख देगी, और प्लस क्या है, और ग्रेजुएशन लेवल तक शिक्षा फ्री होगी। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ है वन चाइल्ड के लिए भी। और देखिए, अभी बिहार में सबसे ज़्यादा यंग लोग हैं, अपने पूरे हिंदुस्तान में बिहार राज्य में सबसे ज़्यादा युवा हैं प्रेजेंट टाइम में। कौन कितने हैं, उन्नीस दशमलव नाइन ईयर के, ठीक है, उन्नीस दशमलव नौ साल के अभी बिहार में सबसे ज़्यादा यंग है। अब देखिए, तमिलनाडु में सबसे बूढ़े लोग हैं, भारत में तमिलनाडु राज्य में सबसे ज़्यादा बूढ़े लोग हैं। ठीक है, इसको याद रखिएगा, ये क्वेश्चन बनेगा। देखिए, आइए जानते हैं क्या दो बच्चों वाली नीति भारत में कौन-कौन से राज्य में लागू हो चुकी है, यानी कि two child policy, two child policy किन किन राज्यों में लागू हो चुकी है। देखिए, पहले मध्य प्रदेश, फिर राजस्थान, फिर महाराष्ट्र, गुजरात, इन सभी राज्यों में टू child policy लागू हो चुकी है, लेकिन इसका फ़ायदा कुछ नहीं मिला है। यानी कि अगर आंकड़ा देखा जाए, तीन में जनसंख्या वृद्धि कम होने की बजाय जनसंख्या वृद्धि दर बढ़ी है। ठीक है, इन राज्यों में जनसंख्या वृद्धि कम होने की बजाय जनसंख्या वृद्धि क्या हुई है, बढ़ी है। ठीक है, तो इस पे सरकार को देखना है कि कैसे इस नीति पे क्या काम किया जाए। ओके, इसको ध्यान में रखकर यही है टू child policy. ओके दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आपको किसी प्रकार का और टॉपिक चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता दें, मैं आपको वीडियो अवेलेबल कर दूंगा। और दोस्तों, मेरे वीडियो को थोड़ा फास्ट मोड में करके देख लिया करिए, ठीक है, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। ओके दोस्तों, ठीक है, thank you.